हेलो दूस्तों स्वागत है आप सभी का रासु की रासोई में तो चलिए आज हम बनाते हैं मैगी के लिए लिए सिम्ला मिर्च, गाजर, एक टमाटर, प्याज, हरी मिर्च और मटर लिए तीन पैकट मैगी तो चलिए अपनी सब्जियों को छोटा छोटा बारिक काट लेते हैं तो देखो हमने सब्जियां अपनी काट ले हैं चलिए पैकट से मैगी को निकाल लेते हैं तो देखो हमने अपनी सारी मैगी निकाल लेए अब मैगी को बीच से तोल लेंगे मैगी भी से तोड लेते हैं न छोटी दो बच्चों को खाने में दिक्कत नहीं पड़ती हैं बच्चे आराम से खाल लेते हैं तो चली अब लगते हैं कड़ाई गैस पे तो डालेंगे सर्सों का तेल तेल अच्छे से गरम हो जाएथ इसमें डालेंगे जीरा और राइ जीर अच्छे से चटक गए है तो अब इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज और सिम्ला मिर्च दोनों को डाल दिये थोड़ा भूझ जाए तो अब डाल देंगे इसमें गाजर और हरी मिर्च थोड़ा इनको भूझ लेंगे तो अब डालेंगे टमाटर इसके बाद डाल देंगे इसमें मतर तो हमने अपनी मतर को डाल दिया है अब डालेंगे इसमें नमक और दो पैकट मैगी मसाला है न वो अभी डाल देंगे ये डाल दिया है मैजिक मैगी मसाला और ये डाल देंगे दो पैकट मैगी मसाला एक पैकट बचा लेंगे वो हम डालेंगे लाश्ट मे ये देखो डाल दिया है अब ये भुन जाए तो अब डालेंगे इसमें एक गिला क्या पर एक बार खाएंगे तो आपका बार बार बन करेगा तो डाल दी है मैगी बस मैगी दो मिनट में पक जाएगी कहते है न दो मिनट वाली मैगी तो देखो दो मिनट में बन जाएगी तो देखिए पक गई है देखो मेगी हो गई है बन के रेड़ी अब जो बचा था न मसाला एक प्यकर तो laptops दालेंगे इसमें देखो मेगी पूरी तरह से रेड़ी हो गई है गैस को कर देंगे बन तो देखो कितनी टेस्टी मेगी बनी है तो इसे निकाल लेंगे पिलेट में तो आपको आज की हमारी मैगी की रेस्पी कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सस्क्राइब जरूर करिए तो खाईए देखिए कितने टेस्टी है आप सब के लिए दिखिए हम आपको पास से दिखाते हैं है ना एकदम टेस्टी तो आप भी जरूर बनाईए चली हमारा तो देख के खाने का मन करने लगा तो हम तो चले खाने आप भी खाईए और बनाईए बाई बाई मिलते हैं अगली वीडियो में